हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं naman in store limited IPO के बारे में। ये जो कंपनी है वो इस्टेब्लिश हुई थी इन 2010 में और ये एक retail furniture and fitting company है जो प्रोवाइड कराती है retail solution and retail outlet to the various industries. ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है modular furniture for office, beauty salon, kitchen with limited space, educational institution, shelving solution for super market. इसके साथ साथ ये जो कंपनी है वो मैन्युफैक्चर करती है customized furniture and fixture in wood, metal, plastic for kiosk, complete store. इसके साथ साथ और भी ऐसे नाम हैं जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, वहाँ से पढ़ सकते हैं। ये जो कंपनी है वो ऑपरेट करती है according to B to B यानी बिजनेस टू बिजनेस मॉडल के अकॉर्डिंग ये कंपनी ऑपरेट करती है। इस कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है वो लोकेटेड है इन वसई महाराष्ट्र में, जिसका बिल्डअप एरिया लगभग एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ सत्तासी स्क्वायर मीटर स्क्वायर फीट का है। इस कंपनी के दो वेयर हाउस भी है, फर्स्ट है इन कामन महाराष्ट्र में एंड वन है बेंगलुरु में। ये company pan India service, pan India basis पे सर्विस प्रोवाइड कराती है। 30 सितंबर 2023 तक कंपनी ने अभी तक approximately 32 retail customer and their franchise, उसके जो फ्रेंचाइजेस है उनको सर्व किया है एंड चार इंडस्ट्रीज इंडस्ट्रियल कस्टमर को भी इन्होंने सर्व किया है। 30 सितंबर 2023 तक कंपनी के जो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ है वो है 491। तो ये तो हमने कंपनी के बारे में ब्रीफ में जान लिया, जितना हमें इस कंपनी के बारे में जानना ज़रूरी था कि कंपनी क्या काम करती है, बाकी भी और अदर चीज़ जो इस कंपनी के बारे में जानना ज़रूरी थी तो वो मैंने आपको बता दी है। पर अगर आपको अगर और भी डिटेल में जानना है तो आप स्क्रीन पर पढ़कर वहाँ से और भी डिटेल में जान सकते हैं। आगे हम इस वीडियो को चार पॉइंट में कवर करेंगे। फर्स्ट में हम IPO की डेट्स एंड डिटेल्स को देखेंगे, सेकंड में हम कंपनी के फाइनेंस को देखेंगे, थर्ड में हम कंपनी के GMP को देखेंगे एंड फोर्थ में हम एनालाइज करेंगे कि क्या हमें इस IPO में इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप करिए देखिएगा ताकि आप इस IPO से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना करें। और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो आज ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप आगे भी इसी तरह की वीडियो देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। सबसे पहले चलते हैं IPO की डेट्स एंड डिटेल्स पर। ये IPO ओपन होने वाला है 22 मार्च 2024 को एंड क्लोज होगा 27 मार्च 2024 को, यानी 22 मार्च से 27 मार्च के बीच में आप इस IPO में अप्लाई कर सकते हैं। अब इसकी इंटीमेशन कि आपको ये IPO अलॉट हुआ है या नहीं, इसकी इंटीमेशन आपको 28 मार्च 2024 तक मिल जाएगी। अगर आपको ये IPO अलॉट नहीं होता है तो उसका जो अमाउंट है वो आपको रिफंड होगा 1 अप्रैल 2024 तक। अब इसकी लिस्टिंग कब होने वाली है, लिस्टिंग डेट क्या है, वो है 2 अप्रैल 2024, यानी 2 अप्रैल 2024 को ये शेयर मार्केट में लिस्टेड हो जाएंगे। कंपनी ने जो इसका प्राइस बैंड रखा है वो रखा है 84 टू 89 रुपीज़ पर शेयर का, जिसमें 89 रुपीज़ इसकी कट ऑफ प्राइस होने वाली है। एक लोट में 1600 शेयर होने वाले हैं। टोटल इशू साइज़ है इसका 25.35 करोड़ का और ये पूरा का पूरा क्या है, फ्रेश इशू है। इसकी जो लिस्टिंग होने वाली है वो एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर होने वाली है और एक एसएमई शेयर्स है। शेयर होल्डिंग प्री इशू है 77 लैक्स की, पोस्ट इशू हो जाएगी 1 करोड़ 5 लाख 48,000 की। अगर आप रिटेल कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम एक लोट के लिए और मैक्सिमम एक लोट के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं, जिसका अमाउंट होगा 1,42,400 का। पर अगर आपको एच एन आई कैटेगरी से अप्लाई करना है तो आपको मिनिमम दो लोट के लिए अप्लाई करना होगा, जिसका अमाउंट होगा 2,84,800 का। अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग देख लेते हैं कि pre issue and post issue promoters की होल्डिंग क्या है। प्री इशू है 100%, पोस्ट इशू अभी हमें नहीं दे रखी है। अगर इसकी कोई अपडेशन आएगी तो मैं आपको उसकी अपडेशन लेकर आऊँगी, पर उसके लिए आपको क्या करना होगा, हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करना होगा ताकि आप आगे भी इसी तरह के अपडेशन से अपडेटेड रह सके। आप प्रमोट जो IPO का रिजर्वेशन रखा गया है वो भी देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज कितने कितने परसेंट से IPO का रिजर्वेशन रखा गया है। क्यूआईबी के लिए रखा गया है 50% का IPO का रिजर्वेशन, रिटेल के लिए रखा गया है 35% का IPO का रिजर्वेशन एंड एचएनआई के लिए रखा गया है 15% का IPO का रिजर्वेशन। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल टर्म्स की। 31 मार्च 2021 का हमारे पास डाटा है, 31 मार्च 2022 का है, 31 मार्च 2023 का है एंड 30 सितंबर 2023 तक का भी हमारे पास डाटा है, जिसमें हमारे पास है assets, revenue, profit after tax, net worth, reserve and surplus and total borrowings. और ये जो अमाउंट है वो हमें किस में शो हो रहे हैं, इन लेक्स में शो हो रहे हैं। तो जो 31 मार्च 2021 को एसेट्स थी वो थी 1693 लैक्स की, मार्च 2022 को हो गई 3074.09 लैक्स की, 31 मार्च 2023 को हो गई 5598.94 लैक्स की। 30 सितंबर 2023 का हमारे पास डाटा नहीं है। अगर इसकी कोई अपडेशन आती है तो उसकी मैं आपको अपडेशन लेकर आऊँगी, पर उसके लिए क्या कीजिए, हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। तो 3 साल के हिसाब से देखें तो जो एसेट्स है वो लगातार इंक्रीज है, तो इसको अभी हम क्या करते हैं, प्लस पॉइंट में लेकर चलते हैं। रेवेन्यू 31 मार्च 2021 को था 1341.28 लैक्स का, 31 मार्च 2022 को हो गया 5108.94 लैक्स के और 31 मार्च 2023 को हो गया 14,993.50 लैक्स के एंड 30 सितंबर 2023 तक का जो उनका अभी तक रेवेन्यू है वो है 7,929.71 लैक्स के। तो अगर हम देखें तो हो सकता है कि जब तक कि जो 31 मार्च 2024 आए तो ये जो 31 मार्च 2023 का रेवेन्यू है उसको भी एक्सेप्ट कर जाए। तो अगर 3 साल के डाटा के हिसाब से हम देखें तो जो रेवेन्यू है वो लगातार इंक्रीज में है, तो ये उसको हम प्लस पॉइंट में लेकर चलेंगे। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करते हैं, 31 मार्च 2021 में 5.08 प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था, मार्च 2022 में बढ़कर हो गया 21.25 लैक्स का, मार्च 2023 में हो गया 381.71 लैक्स का एंड 30 सितंबर 2023 तक ऑलरेडी एक्सीड है जो है 118.89 लैक्स का। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी हमारा क्या है, लगातार इंक्रीज में है और प्लस पॉइंट है। नेटवर्थ हमारे पास थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार इक्कीस में थी one thirty one point six four lakhs की। मार्च दो हज़ार बाईस में हो गई two hundred two point eight eight lakhs की। मार्च दो हज़ार तेईस में हो गई five eighty four point five nine lakhs की। एंड तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक ऑलरेडी एक्सीड है जो है one thousand two hundred three point four eight lakhs की। तो नेटवर्थ भी हमारी लगातार इंक्रीज में है, तो ये भी हमारे लिए प्लस पॉइंट है। रिजर्व एंड सरप्लस हमारे पास थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार इक्कीस में है forty one point six four lakhs के। थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बाईस को है fifty three point four eight lakhs के। थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस को है four double eight point nine four lakhs के। और तीस सितंबर दो हज़ार तेईस का भी हमारे पास डाटा नहीं है, तो अगर हम तीन साल के डाटा के हिसाब से देखें तो लगातार इंक्रीज है, तो ये भी हमारे लिए प्लस पॉइंट है। टोटल बोरिंग्स हमारे पास थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार इक्कीस को है one thousand twenty three point nine one lakhs की। मार्च दो हज़ार बाईस में बढ़कर हो गई one thousand eight hundred eighty three point nine one lakhs की। मार्च दो हज़ार तेईस में हो गई two thousand nine hundred forty four point zero nine lakhs की। तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक ऑलरेडी एक्सीड है जो है three thousand one hundred sixty six point zero six lakhs की। तो जो टोटल बोरिंग्स है वो लगातार इंक्रीज में दिख रही है, तो ये हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट है। अगर बोरिंग्स लगातार इंक्रीज रहती है तो वो हमारे लिए क्या होता है, नेगेटिव पॉइंट होता है। अगर हम इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज बात करें कि जो रेवेन्यू है या फिर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है कितने परसेंट से इंक्रीज हुआ है इन 2023 कंपेरिजन टू 2022, तो जो रेवेन्यू है वो इंक्रीज हुआ है 193.48% से इन 2023 कंपेरिजन टू 2022। और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है जो रेज हुआ है वो 1696.28% से इन 2023 कंपैरिजन टू 2022। तो जो उन्होंने अपना जो प्रॉफिट है वो काफ़ी ज़्यादा हायर परसेंट यानी वन थाउजेंड पंद्रह सौ परसेंट के पार इन्होंने जो अपना प्रॉफिट है उस परसेंट से इन्होंने अपना जो प्रॉफिट है वो दो हज़ार तेईस में बढ़ाया है कंपैरिजन टू 2022। यानी कि इन्होंने काफ़ी अच्छा जो अपने एक्सपेंसेस वगैरह है, जो भी इनके खर्चे थे, कॉस्ट वगैरह थे, उनको कम करके मिनिमाइज करके इन्होंने अपने प्रॉफिट को काफ़ी ज़्यादा हायर परसेंट से बढ़ाया है। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है 93.88 करोड़ की। KPI as on 30 सितंबर 2023 की बात करते हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी था 69.22%, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है 24.51%, रिटर्न ऑन नेटवर्थ है 51.42%, पीबीवी है इसका 1.04, पीएटी मार्जिन है 7.81, प्री IPO इसका ईपीएस है 4.96, पोस्ट IPO हो जाएगा 11.73, प्री IPO इसका जो पीई है वो है 17.95, पोस्ट IPO हो जाएगा 7.58। तो जैसा कि हमेशा कहती हूँ, return on equity, return on capital employed, return on net worth अगर 15 से 20 या फिर उससे ज़्यादा है तो ही हमारे लिए प्लस पॉइंट है, अदरवाइज़ वो हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट होता है। तो यहाँ पे जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो क्या है, 69.22% यानी 15 से ज़्यादा, तो ये हमारे लिए प्लस पॉइंट है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी 15 से ज़्यादा यानी 24.51, तो ये भी हमारे लिए प्लस पॉइंट है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ हमारे पास है 51.42 यानी 15 से ज़्यादा, तो ये भी हमारे लिए प्लस पॉइंट है। बात करते हैं इस कंपनी के GMP की। 18 मार्च 2024 को जो इसका GMP चल रहा था इन टर्म्स ऑफ रुपीज़ चल रहा था फिफ्टी रुपीज़ और इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज 56.18% का।
उन्नीस मार्च 2024 को जो अब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका GMP चल रहा है वो चल रहा है फिफ्टी रुपीज़ सेम जो अठारह मार्च 2024 को चल रहा था in terms of percentage fifty six point one eight percent का। तो अगर हम प्रॉफिट की बात करें कि अगर हम इसी IPO पे जो अभी GMP चल रहा है, अगर इसी GMP पर अगर मार्केट में लिस्टेड होता है, जो एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग अभी है, एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग क्या है one thirty nine rupees, eighty nine इसकी इशू प्राइस है, फिफ्टी रुपीज़ अगर हम GMP ऐड कर देंगे तो वन थर्टी नाइन इसकी जो अभी करंट जब वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उसके हिसाब से जो इसकी एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग है कितने प्राइस पर मार्केट में लिस्टेड हो सकता है वो है वन थर्टी नाइन। तो अगर इसी प्राइस पर ये मार्केट में लिस्टेड होता है तो हमें लगभग कितने तक का प्रॉफिट हो सकता है। तो जैसे कि इसका जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो है one lakh forty two thousand four hundred का। तो उसमें अगर हम GMP ऐड कर दें one fifty six point one eight percent तो हमें लगभग अस्सी हज़ार के आसपास का प्रॉफिट होने के चांसेस है। पर जो GMP है वो क्या होता है, डे टू डे इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है। तो हो सकता है कि जब तक ये IPO लिस्टेड हो उसका जो GMP डिक्रीज हो जाए या फिर इंक्रीज हो जाए। तो हम क्या करेंगे ऐसे में, जैसे कि सत्ताईस मार्च को ये IPO क्लोज होने वाला है तो हम 26 मार्च को एक अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम GMP की एंड Subscription Status की बात करेंगे। फिर एक फाइनल डिसीजन लेंगे कि आज अगर हम ये डिसीजन लेते हैं कि भाई हम इस IPO में अप्लाई नहीं कर रहे हैं, पर अगर आगे जाके इसका GMP बढ़ता है तो अगर हम ये तो उसमें हमें अप्लाई करना चाहिए नहीं, उस दिन जब ये वीडियो बनाएंगे उस दिन हम ये डिसाइड करेंगे। पर अगर हम आज ये डिसाइड करते हैं कि हम आज इस IPO में अप्लाई कर रहे हैं पर आगे जाके इसका GMP कम हो जाता है या फिर मार्केट कंडीशन डाउन चल रही होती है या फिर कुछ ऐसी न्यूज़ आती है जिससे मार्केट लो चल रहा होता है या फिर इस IPO इस कंपनी से रिलेटेड कोई अलग न्यूज़ आती है जिससे इसके जो GMP है उस पर इफेक्ट पड़ता है, तो उस दिन हम ये डिसाइड करेंगे कि क्या हमें इस IPO से विड्रॉल करना चाहिए नहीं। तो उस वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले आप क्या कीजिए, हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप आगे भी इसी तरह की वीडियो से अपडेटेड रह सकें और सही से सही IPO को चुन सके। तो चलिए अब हम एनालाइज करते हैं कि क्या हमें इस IPO में आज इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं। तो जैसे कि हमने इस कंपनी के फाइनेंस देखे, फाइनेंस काफ़ी अच्छे थे, प्रॉफिट काफ़ी अच्छे मात्रा में one thousand one fifty one sixty hundred के आसपास का इसका प्रॉफिट इंक्रीज हुआ था टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, two thousand comparison to two thousand twenty one. और इसके साथ साथ तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक भी ऑलरेडी प्रॉफिट एक्सिट कर चुका था। दो हज़ार तेईस का जो प्रॉफिट था उसको तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक ऑलरेडी एक्सिट करता था, यानी हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट के एवरेज वो जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज़ हुआ है टू तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक। पर और भी प्रॉफिट इंक्रीज़ होने के चांसेस है क्योंकि अभी तक मार्च दो हज़ार चौबीस की एंडिंग नहीं हुई है। तो उस हिसाब से अगर हम फाइनेंस देखें तो फाइनेंस ओवरऑल अच्छे थे, सिर्फ जो बोरोइंग्स थी वो नेगेटिव में थी, तो वो मतलब बढ़ती हुई थी, तो वो हमारे लिए एक नेगेटिव पॉइंट था। इसके अलावा हमने जो इसके देखे K P I factor, K P I factor भी काफ़ी अच्छे थे, रिटर्न का पंद्रह परसेंट से सारे ज़्यादा थे, पंद्रह या बीस परसेंट से सारे ज़्यादा थे, तो इसलिए वो हमारे लिए एक तो प्लस पॉइंट थे। पर अभी जो इसका पॉइंट है ये कि इसका जो GMP है वो है क्या fifty eight point one six percent का, यानी कि ये जो GMP है वो हंड्रेड परसेंट से डाउन है। तो जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, अगर आपको ज़ीरो परसेंट रिस्क लेना है कि भाई आपको कभी बिल्कुल भी लॉस ना हो, अगर ये IPO आपको अलॉट होता है तभी अप्लाई करें, तब जब आपका GMP हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो। अगर आपको कितना परसेंट जीरो रिस्क लेना है, अगर आपको ज़ीरो परसेंट रिस्क लेना है तो, पर अगर आप थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हैं तो जितना जितने परसेंट से आप रिस्क ले सकते हैं उतने उतने परसेंट के GMP पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर इसमें जब अगर हम देखें तो fifty eight point one six percent GMP चल रहा है।
तो इसमें जो अगर रिस्क के चांसेस वो कितने हैं हमारे सिक्सटी परसेंट के आसपास के, सिक्सटी नहीं तो फोर्टी परसेंट के आसपास के हमारे पास इस IPO में रिस्क के चांसेस है कि हाँ, क्योंकि हर IPO हर Stock Market में एक रिस्क होता है, तो उस रिस्क को कंसीडर करते ही किसी भी IPO में अप्लाई कीजिएगा। पर अगर आपको बिल्कुल भी अप्लाई मतलब रिस्क नहीं लेना है तो मैंने आपको बता ही दिया है कि जिसका GMP हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो तो ही अप्लाई करें, क्योंकि कई बार किसी की कंपनी के फाइनेंस अच्छे होने के बाद भी अगर जिस दिन ये IPO लिस्टेड होता हो रहा होता है उस दिन अगर मार्केट डाउन चल रहा होता है या फिर कुछ दिनों से मार्केट डाउन चल रहा होता है तो उसका सीधा सीधा अफेक्ट GMP पर पड़ता है, जिससे आपका जो IPO है वो नेगेटिव में भी लिस्टेड होने के चांसेस बन जाते हैं। तो जैसे कि अभी तो सत्ताईस तारीख को ये IPO क्लोज होगा, तो अभी जो इसकी लिस्टिंग डेट है उसके बाद है, तो तब तक हो सकता है कि मार्केट डाउन चला जाए तो इसका GMP और कम हो जाए। तो उस बेसिस पे मैं अभी आपको डिसीजन बता देती हूँ कि मेरा डिसीजन बन गया है। मैं अभी फिलहाल इस IPO में अप्लाई नहीं कर रही हूँ। मैं जब ये लास्ट डेट होगी उस दिन जब हम एक वीडियो लेकर आएंगे, जैसे कि ये सत्ताईस मार्च को IPO क्लोज होने वाला है, तो हम छब्बीस मार्च को एक अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम GMP की एंड Subscription Status की बात करेंगे। फिर एक फाइनल डिसीजन ले लेंगे कि क्या हमें उसमें फाइनली अप्लाई करना चाहिए नहीं। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि अगर हम फर्स्ट डे पे अप्लाई करते हैं तो हमारे चांसेस IPO अलॉट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, पर ऐसा नहीं होता है। जो IPO होता है वो लक बेसिस पे होता है। अगर आपका लक अच्छा है तो आपको IPO ज़रूर मिलेगा, अगर नहीं है तो आपको IPO नहीं मिलेगा। तो आप फर्स्ट डे पे अप्लाई करें, सेकेंड डे पे अप्लाई करें, लास्ट डे पे अप्लाई करें, या फिर IPO खत्म होना होना उससे तीन से चार, तीन से पाँच बजे के बीच में अप्लाई करें, किसी भी टाइम अप्लाई करें, चांसेस इक्वल ही होते हैं। तो इसलिए मैं अभी इस IPO में अप्लाई नहीं कर रही हूँ। मैं जब ये IPO क्लोज होने वाला होगा छब्बीस मार्च को, जब हम एक अपडेटेड फाइनल वीडियो लेकर आएंगे उसमें हम डिसाइड करेंगे कि क्या हमें इसमें फाइनली अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो उस वीडियो को देखने के लिए क्या कीजिए, आप सबसे पहले हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे भी इसी तरह की वीडियो से अपडेटेड रह सकें। आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। And thank you so much for watching my video.